अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the Students Platform. PSY407 lesson 20, alternatives to inverted U theories. इसमें हम पांच एंजाइटी परफॉर्मेंस थ्योरीज को डिस्कस करेंगे। पहली है मार्टन्स मल्टी डायमेंशनल थ्योरी। मार्टन के मुताबिक एंजाइटी जो है वो मल्टी डायमेंशनल होती है। एंजाइटी और स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस का गहरा ताल्लुक है। एंजाइटी का ताल्लुक इंसान की सोच से भी है और जिस्मानी कैफियत से भी है। कॉग्निटिव एंजाइटी और स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस में एक नेगेटिव रिलेशन है, लेकिन जिस्मानी लिहाज से अगर देखा जाए तो दोनों तो ये लो लेवल या extreme high level of arousal जो है वो परफॉर्मेंस को कम करती हैं। Fazzi and Hardy catastrophe theory. Catastrophe का मतलब है सडन डिक्रीज़। अराउजल एक मखसूस लेवल तक परफॉर्मेंस को बेहतर बनाएगी, लेकिन एक पॉइंट पर जाकर परफॉर्मेंस में सडन डिक्रीज़ होगा, अचानक से परफॉर्मेंस जो है वो कम हो जाएगी। Heaney's individual zone of optimal functioning I Z O O F theory भी इसको कहते हैं। एक ख़ास लेवल ऑफ अराउजल में एक शख्स अपनी स्पोर्ट्स की बेहतरीन कारकर्दगी दिखा सकता है। अगर वो शख्स उस जोन से बाहर हो, उसकी तैयारी अच्छी ना हो, तो उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होगी। अगर इस शख्स की अराउजल लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो वो इसे ऑप्टिमल फंक्शनिंग जोन से आउट कर देगा, जिससे इसकी परफॉर्मेंस मुतासर होगी। नेक्स्ट हमारे पास है जोन्स डायरेक्शनैलिटी थ्योरी। इसके अंदर कह रहा है कि perception of anxiety is relative related to performance. अगर एक प्लेयर सोचता है या महसूस करता है कि इसकी एंजाइटी इसे फैसिलिटेट करेगी स्पोर्ट्स में, तो वो इसे फैसिलिटेट करेगी, उसकी परफॉर्मेंस को अच्छा बनाएगी। लेकिन अगर सोचता है कि इसकी एंजाइटी जो है उसको डिग्रेड करेगी या उसकी परफॉर्मेंस को कम करेगी, तो ऐसा ही होगा। Apter's reversal theory. According to him there are two kind of individuals, telic और पैराटेलिक। टेलिक कह रहा है कि people who are goal oriented want to achieve goals, वो इसकी तैयारी करते हैं ये। और पैराटेलिक कह रहा है कि ये स्पोर्ट्स सिर्फ ऐसे एंजॉय करने के लिए, ये सॉरी ये स्पोर्ट्स को सिर्फ एंजॉय करने के लिए करते हैं, इनका कोई ख़ास एम या मकसद इसके साथ अटैच नहीं होता। जो पैराटेलिक लोग होते हैं वो उनकी ये बात करें। और ये था हमारा लेसन, बिल्कुल Short सा सिंपल सा। I hope I made it clear. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट लेसन में। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।